Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Canadian सूबे ओंटेरियो में कोरोना वायरस की तीसरी लहर ने तबाही मचा दी। एक ही दिन में रिकॉर्ड केसेस सामने आ गए। 24 घंटों में 4000 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट, अस्पतालों में दबाव बढ़ने लगा। कनेडियन हुकूमत अनकरीब अपना दूसरा बजट पेश करेगी। वज़ीर ख़जाना का कहना है कि ये बजट कोरोना से मुकाबले और बचाव के लिए है। सूबाई हुकाम ने फंड्स में इजाफे की अपील की है। कनाडा भर में कोरोना की वार तेज़ी से जारी है। मरीजों की मजमूई तादाद ग्यारह लाख इकतीस हज़ार सात सौ तिहत्तर तक जा पहुँची, जबकि हलाकतें तेईस हज़ार छः सौ सड़सठ हो गईं। इन्वायरमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो में बर्फ़बारी की पेशगोई। शहर में पाँच सेंटीमीटर तक बर्फ़बारी हो सकती है। जुमरात के रोज़ मौसम दोबारा गर्म हो जाएगा। दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा से महफूज नहीं। दुनिया भर में कोरोना वायरस से अमवात तीस लाख तैंतालीस हज़ार से तजावुज़ कर गई। मुतासर अफराद की तादाद चौदह करोड़ सत्ताईस लाख चौबीस हज़ार तिरपन तक जा पहुँची है। कोरोना वबा की तबाहकारियाँ जारी। प्रियंका चोपड़ा की लोगों से घरों में रहने की अपील। कहती हैं कि फैमिली, दोस्तों, पड़ोसियों, कम्युनिटी और हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स अपनी जिम्मेदारी को पूरा करें। सलमान खान ने इंसानियत की एक और मिसाल कायम कर दी। राखी सावंत की मदद करके इंसानियत की एक और मिसाल कायम कर दी है। राखी की वालदा ने सलमान खान का शुक्रिया अदा किया। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली, ना स्टिकी, ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
कैनेडियन सूबे ओंटेरियो में कोरोना वायरस की तीसरी लहर ने तबाही मचा दी। सूबे में कोरोना केसेस की तादाद में हर गुजरते दिन के साथ इजाफा होता जा रहा है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में कोरोना वायरस की तीसरी लहर ने तबाही मचा दी। सूबे में कोरोना केसेस की तादाद में हर गुजरते दिन के साथ इजाफा होता जा रहा है। 24 घंटों में कोरोना के चार हज़ार चार सौ सैंतालीस केसेस सामने आए हैं, जो कि एक नया रिकॉर्ड है। महकमा सेहत का कहना है कि ओंटारियो में कोरोना की शरह दस अशारिया पाँच फीसद है। सिर्फ टोरंटो में एक हज़ार दो सौ निन्यानवे केसेस सामने आए हैं, जबकि पील में नौ सौ उनतीस और यॉर्क रीजन में पाँच सौ सतहत्तर केस सामने आए हैं। ऑन्टेरियो हुकूमत के तर्जुमान का कहना है कि प्रीमियर डग फोर्ड मजीद वैक्सीन हासिल करने की कोशिश में बैनुल अक़वामी इत्तेहादियों से बातचीत करना शुरू कर दी है। उनका कहना था कि हम आस्ट्राजेनेका की वैक्सीनेशन के लिए उम्र की हद को कम करने के बारे में वफाकी फैसले का इंतज़ार कर रहे हैं। सूबाई हुकूमत की जानिब से चालीस साल से ज़ायद उम्र के अफराद अब आस्ट्राजेनिका वैक्सीन ले सकेंगे। कोरोना की तीसरी लहर के दौरान सूबे के अस्पतालों पर भी दबाव बढ़ रहा है। सूबे की आईसीयू नर्सेज का कहना है कि ऑन्टेरियो के अस्पतालों के तिबी अमले को शदीद थकन के बायस बीमार पड़ जाने का खदशा है, चुनाचा उन्हें बीमारी की रुखसत की अशद ज़रूरत है। नर्सेज का कहना था कि जब तक अस्पताल अपने अमले को कुछ वक्त घरों पर रहकर आराम करने का मौका नहीं देंगे, तब तक वो बेहतरीन कारकर्दगी का तसलसल बरकरार नहीं रख सकेंगे।
कैनेडियन हुकूमत अपना दूसरा बजट पेश करने जा रही है। वज़ीर ख़जाना क्रिस्टिया फ्रीलैंड का कहना है कि ये बजट कोरोना वायरस से मुकाबले और बचाव के लिए है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन हुकूमत अपना दूसरा बजट पेश करने जा रही है। वज़ीर ख़जाना क्रिस्टिया फ्रीलैंड का कहना है कि ये बजट कोरोना वायरस से मुकाबले और बचाव के लिए है। वफाकी हुकूमत की जानिब से जल्द ही इसका दूसरा बजट पेश होने जा रहा है, जिसमें कोरोना वबा के दौरान किए जाने वाले इकदाम, अखराजात, चाइल्ड केयर और दीगर फलाही कामों की तफसीलात जारी की जाएंगी। इस बजट में आवाम के लिए सस्ते रिहायशी मनसूबों के बारे में भी इकदाम का ऐलान मुतवक्के है। सूबाई हुक्काम ने वज़ीर ख़जाना क्रिस्टिया फ्रीलैंड से फंड्स में इजाफे की अपील की है। वफाकी बजट 2021 के लिए हुकूमत आइंदा इंतखाबात में कामयाबी के इम्कानात को ज़हन में रखते हुए कोविड नाइन्टीन पर काबू पाने के लिए इमदाद में तौसी करेगी। दो सालों से ज़्यादा के अरसे में पहले वफाकी बजट में कारकुनों और कारोबारियों के लिए ओटावा की कोविड नाइन्टीन लाइफ लाइन में मज़ीद चंद माह की तौसी की गई है। बजट में अगले तीन सालों के लिए सौ अरब डॉलर से ज़्यादा के अखराजात का तखमीना है, जिसमें सीनियर्स और उनकी देखभाल करने वालों से लेकर वालदैन और कारोबार तक मुख्तलिफ़ किस्म के वोटर्स की हिमायत हासिल करने का प्रोग्राम है। इस बजट में गुज़िश्ता साल सबसे ज़्यादा मुतासर होने वालों की मदद करने पर तवज्जो दी गई है। सयाहत जैसे शोबे के साथ साथ कम उजरत वाले मज़दूर, छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार, ख़वातीन और नौजवान अफराद पर ख़ास तवज्जो मरकूज़ की गई है ताकि वो मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा करें।
ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद चार लाख इक्कीस हज़ार चार सौ बयालीस तक जा पहुँची है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी हैं। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद ग्यारह लाख इकतीस हज़ार सात सौ तिहत्तर तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें तेईस हज़ार छः सौ सड़सठ हो गईं, जबकि दस लाख उन्नीस हज़ार सात सौ उन्नासी अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद चार लाख इक्कीस हज़ार चार सौ बयालीस तक जा पहुँची है।
जबकि हलाकतों की तादाद सात हज़ार सात सौ पैंतीस है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं, जहां कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख अड़तीस हज़ार चवालीस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद दस हज़ार आठ सौ सोलह तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में एक लाख बहत्तर हज़ार एक सौ छियासी अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि दो हज़ार तैंतालीस अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख से तजावुज़ कर गई, जहां एक लाख बीस हज़ार चालीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार पाँच सौ अड़तीस है।
इन्वायरमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो में मौसम बहार के दौरान बर्फ़बारी का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
इन्वायरमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो में मौसम बहार के दौरान बर्फ़बारी का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया है कि बुध की सुबह शहर में पाँच सेंटीमीटर तक बर्फ़ पड़ सकती है। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से कहा गया है कि जब शहरी मौसम बहार का भरपूर मज़ा ले रहे होंगे तो इस हफ्ते के दौरान उन्हें अचानक मौसम में तब्दीली महसूस होगी। महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया है, सर्द हवाओं की सबब मंगल की रात को भी बर्फबारी हो सकती है। महकमा मौसमियात का कहना है कि सर्द मौसम ज़्यादा देर बरकरार नहीं रहेगा और जुमेरात के रोज़ से शहरी दोबारा मौसम बहार का मज़ा ले सकेंगे और मौसम दोबारा गर्म हो जाएगा। इस हफ्ते ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जुमे के रोज़ चौदह, जबकि कम से कम दर्जा हरारत बुध के रोज़ मनफी एक रहेगा।
भारत का डबल म्यूटेंट कोरोना वायरस दुनिया के लिए नया खतरा करार दिया जा रहा है, लेकिन भारतीय हुकूमत जिम्मेदारी कबूल करने को तैयार नहीं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा से महफूज नहीं, इसके मरीजों और अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद चौदह करोड़ सत्ताईस लाख चौबीस हज़ार तिरपन तक जा पहुंची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात तीस लाख तैंतालीस हज़ार पाँच सौ पचानवे हो गई, जबकि बारह करोड़ बारह लाख चालीस हज़ार तीन सौ चार कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से दस सर फहरिस्त ममालिक में तैंतीस करोड़ से ज़ायद आबादी का हामिल अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक पाँच लाख इक्यासी हज़ार पाँच सौ बयालीस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद तीन करोड़ चौबीस लाख पचहत्तर हज़ार तैंतालीस हो चुकी है। भारत का डबल म्यूटेंट कोरोना वायरस दुनिया के लिए नया खतरा करार दिया जा रहा है, लेकिन भारतीय हुकूमत जिम्मेदारी कबूल करने को तैयार नहीं। एक अरब से ज़्यादा आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से एक बार फिर दूसरे नंबर पर आ गया है, जहां इस वायरस से एक लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ पचास हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा एक करोड़ तिरपन लाख इक्कीस हज़ार नवासी मरीज़ सामने आ चुके हैं। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की इस फहरिस्त में ब्राज़ील फिर तीसरे नंबर पर आ गया है। ताहम ये अमवात के हवाले से फहरिस्त में दूसरे नंबर पर है, जहां इस जानलेवा वायरस से तीन लाख पचहत्तर हज़ार उनचास हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इसके मुतासरा मरीजों की तादाद एक करोड़ उनतालीस लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ तेरह हो गई। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात एक लाख पाँच हज़ार नौ सौ अट्ठाईस हो गई, जबकि इसके कुल मरीजों की तादाद सैंतालीस लाख दस हज़ार छः सौ नब्बे हो चुकी है। बरतानिया में कोरोना वायरस के बाईस अमवात की तादाद एक लाख सत्ताईस हज़ार दो सौ चौहत्तर हो गई, जबकि केसेस की तादाद तैंतालीस लाख नब्बे हज़ार सात सौ तिरासी हो चुकी है। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात छत्तीस हज़ार दो सौ सड़सठ तक जा पहुंची हैं, जबकि कोरोना वायरस के केसेस तैंतालीस लाख तेईस हज़ार पाँच सौ छियानवे हो चुके हैं। स्पेन में कोरोना वायरस की वबा से अमवात सतहत्तर हज़ार एक सौ दो हो गई, जबकि अब तक इसके चौंतीस लाख अट्ठाईस हज़ार तीन सौ चौवन मुसद्दिका मुतासरीन सामने आए हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में बयालीसवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात छः हज़ार आठ सौ चौंतीस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में इसके मरीजों की तादाद चार लाख पाँच हज़ार नौ सौ चालीस तक जा पहुंची है।
भारत में कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस के पेश नज़र बॉलीवुड अदाकारा प्रियंका चोपड़ा ने लोगों से घरों में रहने की अपील की है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
भारत में कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस के पेश नज़र बॉलीवुड अदाकारा प्रियंका चोपड़ा ने लोगों से घरों में रहने की अपील की है। भारत में इस वक्त कोरोना की सूरत हाल इंतहाई ख़तरनाक है। भारतीय मीडिया के मुताबिक मुल्क में एक दिन में दो लाख से जायद केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि डेढ़ हज़ार से जायद हलाकतें हुई हैं। वबाई बीमारी के सबब भारत के कई शहरों में लॉकडाउन जारी है। इस सूरत हाल में अदाकारा प्रियंका चोपड़ा ने लोगों से घरों में रहने की अपील की है। प्रियंका ने Twitter पर लिखा, भारत में इस वक्त कोविड नाइन्टीन की सूरत हाल नहायत संगीन है। मैं मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से आने वाली खबरें और तस्वीर देख रही हूँ, जो बहुत खौफनाक सूरत हाल की मंजरकशी कर रही हैं। सूरत हाल काबू से बाहर हो चुकी है। प्रियंका ने तमाम लोगों से दरख्वास्त की कि बराए मेहरबानी घरों में रहें और ये अपने लिए, अपनी फैमिली, दोस्तों, पड़ोसियों, कम्युनिटी और हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए करें। इसके अलावा अपनी बारी पर वैक्सीन लगवाएं। ऐसा करने से हमें अपने मेडिकल सिस्टम पर मौजूद बेहद दबाव को कम करने में मदद मिलेगी। वाज़ेह रहे कि इस वक्त प्रियंका चोपड़ा अपने शौहर निक जोनास के हमरा अमरीका में मौजूद हैं।
बॉलीवुड अदाकार सलमान खान किसी भी ज़रूरतमंद की मदद करने में कभी भी पीछे नहीं रहते और मुतअद्दिद बार अदाकार ने अपने अमल से अपनी दरिया दिली को साबित भी किया है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
सलमान खान ने इंसानियत की एक और मिसाल कायम करके मद्दाहों के दिल जीत लिए। बॉलीवुड अदाकार सलमान खान किसी भी ज़रूरतमंद की मदद करने में कभी भी पीछे नहीं रहते और मुतअद्दिद बार अदाकार ने अपने अमल से अपनी दरिया दिली को साबित भी किया है। इस बार सल्लू मियाँ ने राखी सावंत की मदद करके इंसानियत की एक और मिसाल कायम कर दी है। राखी सावंत इससे कबल भी कह चुकी हैं कि उनकी वालदा को कैंसर है, जिसके इलाज के लिए सलमान खान ने उनकी मदद की है। अस्पताल में ऑपरेशन के लिए ले जाने से कबल राखी की वालदा ने सलमान खान का शुक्रिया अदा किया। राखी सावंत ने Instagram पर वीडियो शेयर की, जिसमें उनकी वालदा का कहना था कि हम दुआ करते थे, हमारे पास पैसे नहीं तो हम क्या करेंगे, क्या मैं ऐसे ही मर जाऊंगी, लेकिन खुदा ने सलमान खान को मेरे लिए फरिश्ता बनाकर भेजा। सलमान खान आज मेरे लिए खड़े हैं और मेरा ऑपरेशन करा रहे हैं। मैं सलमान खान का शुक्रिया अदा करती हूँ क्योंकि उन्हीं की वजह से मैं आज अपना ऑपरेशन करवा रही हूँ।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.